नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेफ धीरज। उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। मुझसे किसी ने क्वेश्चन पूछा था, आपने ये सारी वीडियोस लगभग डेढ़ सौ से भी ज़्यादा videos cloud kitchen restaurant takeaway के ऊपर बताई बनाई है, पर क्या आप मुझे ये बता सकते हो कि इन सब के अलावा जो आपने ऑलरेडी बता दिया है उसके अलावा फूड डिलीवरी सर्विसेज को क्या क्या चैलेंजेस फेस करने पड़ सकते हैं? तो स्पेशल ये वीडियो मैं बना रहा हूँ आपके लिए। सेवन चैलेंजेस मैं यहाँ पे बता रहा हूँ या सेवन डिफ़िकल्टीज आप लोग बोल सकते हैं जो भी जो भी जो कि किसी भी एक फूड डिलीवरी ऑनर्स को फेस करनी पड़ सकती हैं। अब आप फूड फूड डिलीवरी किसी भी माध्यम से कर रहे हैं, चाहे आप अपना एक टेक अवे चला रहे हैं, RESTURANT चला रहे हैं, cloud kitchen चला रहे हैं, तो आपको ये सारे के सारे चैलेंजेस फेस करने करने पड़ते हैं। और यहाँ वीडियो में साथ साथ ये भी बताऊंगा कि आप इन चैलेंजेस को किस तरीके से मिनिमाइज़ कर सकते हैं या किस तरीके से उनका सोल्यूशन को ढूंढ सकते हैं। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, लास्ट तक जरूर देखिएगा। और जिस भी प्लेटफॉर्म पे आप इसे देख रहे हैं, चाहे आप इसे इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं, यूट्यूब पे देख रहे हैं, फेसबुक पे देख रहे हैं, लिंक्डइन पे देख रहे हैं, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना और हो सके तो इसे शेयर भी कर देना ताकि किसी और का भी इस वीडियो को देख के बेनिफिट हो जाए। क्योंकि शेयरिंग ही हमेशा केयरिंग होता है। जब आप किसी की किसी के साथ शेयर करते हो, उसकी केयर करते हो, तो आपकी भी कोई ना कोई शेयरिंग और केयरिंग जरूर करेगा। तो चलिए, सबसे पहले यहाँ पे डिफ़िकल्टी आती है वो है हमारे लॉजिस्टिक्स की। लॉजिस्टिक्स का मतलब है कि स्विगी zomato के अलावा आपके पास कोई ऐसा एक तरीके से स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट नहीं है या स्ट्रॉन्ग कंपनी नहीं है जो कि आपके लिए लॉजिस्टिक का काम करे, आपके खाने को सुरक्षित आपके कस्टमर के पास पहुंचा पाए। आप लोग अपना कोई राइडर्स रख लेते हो या किसी को साइकिल वगैरह देके आप लोग अपनी डिलीवरीज करवाते हो, पर जब आपके पास तीन चार एक साथ ऑर्डर आ जाते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्टीज फेस करनी पड़ती है। तो यहाँ पे जो लॉजिस्टिक है वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, पर वही हमारे लिए एक तरीके से आ, सबसे बड़े हमारी नाक में आप दम कह सकते हैं। तो यहाँ पे ये हो सकता है कि आप अगर आपके इलाके में कुछ और RESTURANT है तो आप उनके साथ आपस में टाई अप करके कोई कॉमन आप लोग दो या तीन राइडर हायर कर सकते हैं, जिससे कि जिसके भी ऑर्डर आ रहे हैं वो आपके कस्टमर तक जल्दी से जल्दी पहुंचा पाए। तो जो ये लॉजिस्टिक वाला पार्ट है, अगर स्विगी zomato है तो ठीक है, पर स्विगी zomato का भी होता है कि अगर आप उनके प्लेटफॉर्म पे हैं, रजिस्टर्ड हैं, तभी आपकी हेल्प करता है। दूसरा, यहाँ पे एक डुंजो के साथ आप टाई लोग टाई अप्स कर सकते हैं। डुंजो जो कि गूगल ने उनको बैकअप करा है, गूगल की उनमें इन्वेस्टमेंट है, वो भी अभी अपने एक तरीके देखेंगे एक्सपेंड करने की कोशिश कर रहा है। आप उनको मेल डाल सकते हैं, हो सकता है कि वो आपके एरिया में भी अपनी डिलीवरी चालू कर दें। दूसरा, यहाँ पे जो सबसे बड़ा चैलेंजेस होता है किसी भी ऑनर के लिए वो होता है threat of the bigger player. Bigger player हम लोग बोलें कि बड़े बड़े ब्रांड्स हो गए, स्विगी zomato के खुद के किचन्स हो गए, तो हमेशा जब भी कोई एक नया स्टार्टअप करता है, कोई एक छोटा RESTURANT चलाता है, तो उसको सबसे बड़ा डर यहाँ पे यही होता है या सबसे बड़ी उसके सामने दिक्कतें यही होती हैं कि अगर बड़ा वाला कोई RESTURANT उसके जहाँ पे वो ऑपरेट कर रहा है वहाँ पे आ जाएगा तो सारा के सारे जो उसके कस्टमर है वो ले लेगा, उसके पास कुछ भी बिजनेस नहीं रह जाएगा। या लास्ट में लास्ट में ये होगा कि वो उनको भी एक्वायर कर लेगा या फिर उनका बिज़नेस बिल्कुल ही फ्लॉप हो जाएगा। तो ये सबसे बड़ा एक थ्रेट होता है किसी भी एक छोटे restaurant, Takeaway या cloud kitchen के लिए। तीसरा यहाँ पे मैं आपको बोलना चाहूँगा वो है हमारी इम्प्रॉपर फूड हैंडलिंग। इसका सबसे मेन कारण है लेक ऑफ ट्रेनिंग्स। हम लोग अपने स्टाफ को कभी भी ट्रेनिंग्स नहीं देते हैं, चाहे वो हेल्थ के रिलेटेड हो, हाइजीन के रिलेटेड हो, फूड सेफ्टी के रिलेटेड हो। हमें लगता है कि एक छोटा सा ढाबा है, restaurant है, ऐसे ही चलने दो चीज़ें, और ऐसी ही चीज़ें जब चलती हैं तो प्रॉपर तरीके से वो कभी भी एक तरीके से एक हमें सक्सेस की तरफ या हमें एक स्ट्रेंथ की तरफ नहीं ले जाती है। तो आप एक छोटा restaurant चला रहे हैं, Takeaway चला रहे हैं, cloud kitchen चला रहे हैं, कुछ भी चला रहे हैं, पर आपने फूड सेफ्टी का आपको हमेशा ध्यान रखना है और अपने शेफ्स को, कुक्स को हमेशा ट्रेनिंग्स देनी है, उनको हमेशा अवेयर रखना है। आप उन्हें अगर अवेयर रखेंगे, अगर आप वीक में एक ट्रेनिंग भी ले रहे हैं या पंद्रह दिन में भी एक ट्रेनिंग ले रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे ट्रेनिंग्स के मॉड्यूल्स अवेलेबल है। इवन जिन्होंने मेरे मेंटरशिप प्रोग्राम या मेरे मुझसे कोर्सेज लिए हैं उनको वो सारा का सारा स्टडी मटेरियल मैंने दे रखा है। आप सेम वही चीज़ें उनको बार बार समझा सकते हैं, हाइजीन के बारे में, हेल्थ के बारे में, फूड हैंड वॉशिंग के बारे में, प्रॉपर स्टोरेज के बारे में, जिससे कि आपके जो काम है वो अच्छा चल पाएगा। और यही एक आप मुझे बोल दीजिए कि यहाँ पे कि बहुत बड़ी जो डिफ़िकल्टीज़ है फेस करते हैं restaurant के ऑनर। उसके बाद जो नेक्स्ट चैलेंजेस आता है वो है हमारा मैनेजिंग कस्टमर एक्सपेक्टेशन। कस्टमर चाहे restaurant में खा रहा है या घर पे मंगा के खा रहा है, पर उसकी उम्मीद आपसे बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। उसकी उम्मीद हमेशा रहती है कि वो आपसे एक सस्ता खाना ऑर्डर करे, उसे खाना अच्छा भी चाहिए, उसे खाना गर्म भी चाहिए, आपकी पैकेजिंग भी हो होनी चाहिए। पर जब हम लोग ऑनलाइन देखते हैं तो आपने देखा होगा कि बहुत ज़्यादा ही कंपटीशन है, लोग अपने बहुत ही कम कम दामों में अपना खाना बेच रहे हैं। तो यहाँ पे उनकी उम्मीदों पे खरा उतर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, चाहे वो टेस्ट के मामले में हो, पोर्शन के मामले में हो या पैकेजिंग के मामले में हो, क्योंकि वो वहाँ पर इतने ज़्यादा पैसे नहीं पे कर रहा होता है। अगर वो ज़्यादा पैसे पे कर रहा है तो आप उसको अच्छी क्वालिटी सब कुछ अच्छा दे सकते हैं, पर जब वो उसके लिए प्राइस पे ही नहीं कर रहा है या कम प्राइस पे कर रहा है तो उसको सेम तरीके से उसकी जो सर्विसेज देना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। तो यहाँ पे आ, मैं आपको यही बोलना चाहूँगा कि आप अपने हिसाब से अपनी प्राइसिंग कीजिए, मार्केट को भी थोड़ा बहुत देखिए, कुछ आ, कुछ चीज़ों पे आप लोग अपने मार्जिन बढ़ा सकते हैं, कुछ चीज़ों पे आपको मार्जिन अपने कम करने पड़ेंगे। एक तरीके से बैलेंस बना के आपको यहाँ पे चलना पड़ेगा अगर आपको ये वाली जो स्पेशल जो ये डिफ़िकल्टी आपको अगर फेस हो रही है। इसके बाद जो नेक्स्ट चैलेंज आता है वो है हमारा फूड क्वालिटी के स्टैंडर्ड। हमारे जो फूड क्वालिटी के स्टैंडर्ड कभी मेंटेन नहीं हो पाते, कभी हमारा टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, कभी हमारा टेस्ट बहुत ज़्यादा घट जाता है। तो यहाँ पे जो रीज़न होता है वो होता है हमारी रेसिपी का स्टैंडर्डाइज ना होना। हम लोग कभी भी एक प्रॉपर रेसिपी नहीं अपनाते हैं, कभी हम लोग कुछ बना लेते हैं, कभी उसमें जो इंग्रेडिएंट पहले नहीं भी डाले होते हैं वो डालने लग जाते हैं, या जो इंग्रेडिएंट पहले डालते डाले थे वो नहीं डालते हैं। तो यहाँ पे जो हमारे टेस्ट है वो हमेशा हमारा गड़बड़ करता रहता है। इवन हम लोग अपने यूटेंसिल्स चेंज कर देते हैं कि पहले हम लोग लोहे की कढ़ाई में बनाते थे, अब हम लोग तांबे की कढ़ाई में बनाने बनाने लग गए।
हम लोग पहले दूसरे ब्रांड के मसाले इस्तेमाल कर रहे थे, अब दूसरे ब्रांड के इस्तेमाल मसाले इस्तेमाल करने लग गए। तो यही सारी चीज़ें होती हैं जो कि आपकी फूड की क्वालिटी में में आ, में मेनली आपकी फूड की क्वालिटी आप कह सकते हैं इन चीज़ों की वजह से ख़राब होती है। तो आपको यहाँ पे बहुत ही एहतियात से समझना पड़ेगा कि आपको प्रॉपर तरीके से अपनी अपनी जो फूड की क्वालिटी है उसको मेंटेन करके रखना है। उसके बाद जो नेक्स्ट चैलेंज है जो हमारे ऑनर्स फेस करते हैं वो है unstable market prices. Unstable market prices है कि आपकी आप जो भी खाना बेच रहे हैं, आप देखें कहीं पे वो आपसे बहुत ज़्यादा महंगा बिक रहा है, कहीं पे वो खाना आपसे बहुत ज़्यादा सस्ता बिक रहा है। तो जो भी कस्टमर होगा जो अगर पहली बार आएगा तो वो सबसे पहले सस्ते पे जाएगा, जब उसको वहाँ से टेस्ट अच्छा नहीं मिलेगा उसके बाद वो सेकंड पे जाएगा, और जो सबसे लास्ट में उसे वहाँ भी सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा तो चाहे प्राइस आपके ज़्यादा हो वहाँ पर जाएगा, या या उसको सस्ते वाला भी टेस्ट पसंद आ जाए तो वहीं पर वो रुक जाएगा। तो यहाँ पर मार्केट बड़ा ही अनस्टेबल है। आप लोगों को या इवन जैसे कस्टमर को भी ये पता ना लगाना मुश्किल हो जाता है कि मैं कहाँ से एक्चुअली में ऑर्डर करूँ। और यहाँ पे ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है कि जो भी ऑनर उसको चला रहा है वो क्या क्वालिटी के इंग्रेडिएंट यूज़ कर रहा है, उसके पास मैन पावर क्या है, उसके रेंट क्या है, टोटली जो कि पूरा मिक्स होके एक तरीके से उसके प्राइस पे रिफ्लेक्ट करता है। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा मुश्किल फेस करनी पड़ती है। इसके बाद जो सबसे लास्ट में है वो है हमारा शिफ्टिंग कंज्यूमर प्रेफरेंसेस। जो भी कस्टमर है, जो भी हमारे पास खाना ऑर्डर करते हैं, उनके टेस्ट हमेशा चेंज होते रहते हैं। तो अगर आप एक नीश में काम करते हैं, मैं मैं बोलता हूँ कि मैं बिरयानी बेच रहा हूँ, पर मैं कब तक आपसे बिरयानी खाऊंगा। मैं आज आपने नई शॉप खोली है, नया cloud kitchen खोलना है, मैं आपके पास से बिरयानी ऑर्डर करता हूँ, पर मुझे रोज़ बिरयानी नहीं खानी, उसके बाद मैं कहीं और शिफ्ट हो जाऊँगा, मुझे बर्गर खाने हैं, मैं बर्गर खाने लगूँगा। तो ये सबसे बड़ा चैलेंजेस फेस करना पड़ता है, क्योंकि हमारे cloud kitchen के कॉन्सेप्ट तो बहुत सबसे छोटे छोटे होते हैं। तो यहाँ पे मैं अपनी तरफ से एक बोलूँगा कि आप कई सारे सेगमेंट्स में काम कर सकते हैं, या फिर आप हमेशा ऐसे मेन्यूज़ रखिए जो कि आप चेंज कर सकें। अपने किचन को कुछ ऐसा नाम दीजिए जिसमें कि आपके पास हमेशा एक स्कोप हो आगे काम करने के लिए। जैसे कि मील मेट एक नाम है जिसमें कि आप कुछ भी बेच सकते हो, पर वहीं आप एक बिरयानी बाय my choice रख देंगे तो आप उसमें सिर्फ बिरयानी बेच सकते हैं, या फिर अगर आप कुछ और ऐड भी करेंगे तो कस्टमर समझ ही नहीं पाएगा कि आप कुछ और भी बेचना चाहते हैं। तो यही सारे चैलेंजेस हैं, डिफ़िकल्टीज़ हैं जो कि आप लोग फेस करते हैं जब भी आप एक स्टार्टअप करते हैं या ऑलरेडी आपका एक स्टार्टअप चल रहा है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर देना। बाकी कुछ भी क्वेश्चन हो, कमेंट्स हो, मेरे व्हाट्सअप का नंबर नीचे दिया है, आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जी।